तो अलेकुम प्यारे वीविवर्स आज हम बनावा चिकन यह इतना मज़े का बनता है कि ड्रय रहता है इसको बनाने के बाद आप ड्रय चिकन दुसरा कौन सा भी ट्रय नहीं करेंगे उतने मज़ेका बनता है यह इसको बनाने के लिए किन्चीज़ों की जरूत होती है देख लेका यह कि लिए लिए तो मेडियम टमाडर के पिख लिया रख लेंगे को फेट के रखने लाल मिच पॉड़र हल्दी नमक टेष्ट के साथ के दो टीस्पून जितना कश्मेरी लाल मिच लेंगे वन केजी चिकन है व pada टेबल स्पुन आध्रक सर्काइश ले लेंगे चल इकसली घड़े मसाले को देख लेंगे गुर्णे में इसको बुझ के बनाना है हो टो टेबल स्पुन मर्के धनिया ले लें दो सुखी मर्शällen ले ले लेंगे चार से पांच लोंग ले नहीं रहों पहलें तो पहले मसाल अगोँ पारा कए 17 degrees बिना है तो बनाधा, इसको बनाना है इसको यह बहुत ही बेहतरी नि बनता है याоп दूसरा रेसीपी ट्राइन करना वैति इतना मज़ेका बनता है और इसको अच्षे से बढलेना है जलाना नहीं है इसलोग आने के प्लिव नि अक पुल लेटा रहें अधे पैन में कंदी यह बहन अलोगर करुदा दना त्हुस्त को ना लए और एक जीघन को द लेंगे चिकन को डालके इसमें थोड़े से मसाले डालेंगे मसाले डालके अच्छे से चिकन को दस से पंदरा मेंड तक भून लेना है जब तक कि पाने खुष्पना हो जाए देखे सारा चिकन को डाल लेया है थोड़े सुखे मसाले डाल लेना है थोड़े सुखे मसाले डाल लेना है अधरखलाशन पेष्ट डॉल के चिज़न को अच्छे से भूलेना है इन जार मिक्स करते हो चिकन को शो Its the थे जाना है दस दे पंड्रा मिन the तक इससे भूती बड़िया 나냐 टेस्ट आता है हमारे बूह चिज़न में चिकन भूनने के लिए मैं दूसरी तरफ रख दोंगे वह भूनते रहेगा हम स्वाइड में देखते रहेंगे एक पाउट ले लेंगे इसमें चार टेबल स्पून भरके तेल दालेंगे थादा तेल ज्यादा लगता है वन टीस्पून भरके जिरा दालेंगे सफेज जीरा और टीस्पून दालेंगे दूसुकी में को डालेंगे जीरे को अच्छे से क्राकल होने के लिए छोड़ देंगे एक से दो सकेंड के लिए आप बखेंगे आप चाहए तो पैसको आम्मेलटस काटके भी चुटवी बारी टुटवड़ामे काटके भी डाल जाहें दर्दराई पीस के दलने से एक स्मूछ सी ग्रेवी बनती है, आप दर्दराई पीस के डाल दीजे, अच्छा होगा, इसको अच्छे से भून लेना है, खलर चेंज होना तक, ज्यादा गोल्डन कलर करने की ज़रूत नहीं है, फिंकिश कर लेना है बस, अच्छे से भून लेन कि देखिए हमारा पाज अच्छे से भून गया है अब इसमें अध्रेक लशन पेश्टा लेहें वन टेबल स्पून भर के टूटल टू टेबल स्पून इसको भी आदेसे एक मिर तक अच्छे से भूले नाएं ताकि अधर क्ल्सं की रास्न जा सके अंधरा कलाशन को हमेशा अत्र अच्छी से भूनले ना है तभी सका टेस्ट आता है इसमें टमाटर काई प्यूरिर डाले ना है 여ких इसको भी अच्छे से भू सके दून गया है अब तूट टेज़ पुन जितना कश्मीर लाल मिर्च दालेंगे आपके पास नहीं तो स्किप कर सकते हैं आप नॉर्मल मिर्ची भी यूज कर लें आप थीका खाते हैं तो आप अपने हिसाब सी मिर्ची डाल लीजिए दिखें अच्छे से मिक्स कर लेंगे कि खूश्मीर लाल मिर्च दाने से एक अच्छा सा कलर आता है और ज्यादा थीका नहीं रहता है इसके खुश्बेखinka तो भी ज़गा दा अच्छा है ना जालेंगे तो भी चलेगा आप नॉर्मल मिर्ची भी यूज कर ले in कि अपर्मिदी ठीक रहें अर्शे से बंद गया है देखिए हमारा मसाला भी कितने अच्छा अच्छा धिक रहे है और अच्छे से बंद गया कि नसल आ गया है इस टाइम पे अब हेम इसमें चिकन को टाल लेंगे चिकन का दाल के मसाले में अच्छे से मिक्स करते हुए इसको भूल लेंगे जो भी बाकी बचा हुआ पानी है वो भी अच्छे से खुश्क हो जाना है दही दल लेंगे अधा कप इसको भी दाल के चिकन के साथ अच्छे से भूल लेना है अच्छे से भूल लेंगे कि भूना मसाला ज्यादा पानि डाल के पतला नहीं करना है इसको गाडा ही रखना है इसके गरेवी ही रहती है कि अद्द Q और चिकन अझे से भुन गया है इसमें पानी डालेंगे चिकन पकने के लिए ज्यादा पानी डालें जितना पानी चाहिए ओतना है दालेंगे थोड़ा lifelongAKर करके इसमें भुणदा हुआ मसाला दाल जोड़ देंगे जब तक हमारा चिकन अच्छे से पकना जाए इस मसाली से यह इक अच्छा सा चिकन बन जाता है हमारा ड्रे बुनवा चिकन बनता है इस रेसिपिक आप जरूर ट्राय करें बहुत मज़ी की बनती है नान, रोटी और चपादीसा आप पर सकते हैं जब तक हमारा चिकन ना पक चाहे तब तक इसको लिड़ लगा के पका लें दिखिए हमारा चिकन कितने अच्छे से पक गया है और बहुत अच्छी खुश्बा आ रही है घर में तेल भी अच्छे से उपर आ गया है कि ड्राइब भुना हुआ चिकन हमारा बनके तयार है तो प्रोड़े से हर्यादनी अंदाल लेंगे इसमें चलिए इसका डिशोट करके मैं दिखाती हूं आपको उक्तो भागल को किटना बना है और टेस्ट में उतना ही बढ़िया है आप लोग इसस जरूद्रा क्रें आप लोग व्याड़ेख रहे हैं अगर सब्सक्राइब नहीं कर रहें प्लीज सब्सक्राइब किजिए मेरे चैनल को सपोर्ट किए हमारे चनल को आपको व्यंडियो रेसिपी अच्छी लगी हैं तो लाइक शेर सब्सक्राइब जरूर किजिए अलाहाफीस